आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे BA 3rd semester के छात्र हैं, जिनका सब्जेक्ट education यानी शिक्षा शास्त्र है, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। अगर आपकी परीक्षा कल परसों या फिर आने वाले दिनों में लगी तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको वो सारे क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो आपके एग्जाम के नज़रिए से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो में question answer दोनों इंक्लूड किए गए हैं, तो आपको पूरा ज़रूर देखना है। बस आपसे यही निवेदन है कि जो जो मैं प्रश्न बताऊँ उसका उत्तर जरूर तैयार करके जाएँ, ताकि आपके एग्जाम में आपको हेल्प मिल सके। ठीक है, तो मैं आपको एक छोटा सा क्वेश्चन पेपर दिखा दे रहा हूँ कि कैसे आपको पेपर देखने को मिलेगा ba 3rd semester education का। ठीक है, तो जब आप पेपर देने जाएंगे तो कुछ इसी प्रकार का आपको paper, question paper, model paper देखने को मिलेगा आपके एग्जाम में। education शिक्षा शास्त्र का देख लीजिए, इसी वर्ष अभी रिसेंटली में एक हफ्ते पहले करीब ये पेपर हुआ है। ठीक है, तो ये उसी का model paper है और इसमें दिए गए कुछ क्वेश्चन हैं जिनको आप तैयार करना चाहें तो तैयार कर लीजिएगा। इस model paper को भी हम अटैच कर देंगे, ठीक है, आपको देने के लिए। और देख लीजिए इसी प्रकार का पेपर होगा। अब आते हैं हम question answer वाले पॉइंट पे। तो आज की इस वीडियो का भैया पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे आप सभी कि बंद स्तरीकरण से आप क्या समझते हैं या बंद स्तरीकरण किसे कहते हैं, ऐसा भी प्रश्न देखने को मिल सकता है। तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे कि सामाजिक स्तरीकरण के इस स्वरूप में, यानी कि बंद स्तरीकरण के स्वरूप में समाज ऐसे स्तरित समूह में बटा होता है जो पूरी तरह से बंद होते हैं, अर्थात व्यक्ति के स्तर समूह का निर्धारण जन्म या आनुवांशिकता के आधार पर होता है, जिसे व्यक्ति या समूह आजीवन बदल नहीं सकता। चूँकि बंद स्तरीकरण वाले समूह की सदस्यता जन्मजात होती है, इस कारण व्यक्ति एक समूह को छोड़कर दूसरे सदस्य या फिर दूसरे समूह की सदस्यता ग्रहण नहीं कर सकता है। ठीक है, भारतीय जात व्यवस्था बंद स्तरीकरण का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। बंद स्तरीकरण वाले समाजों में विभिन्न स्तर समूहों या जातियों में विभिन्न समूहों के अधिकार, दायित्व एवं कार्य सामान्यतः एक दूसरे से भिन्न होते हैं। तो बंद स्तरीकरण का मतलब ये होता है, ये आपका जन्मजात और आनुवंशिकता होता है, यानी कि जैसे कि आपके बाबा जी हैं, ठीक है, वो मान लीजिए कि ब्राह्मण जात के थे, ठीक है, किस जात के थे? ब्राह्मण जात के थे, जाति के थे, ठीक है, ब्राह्मण जात के थे। तो ब्राह्-, बाबा जी आपके, तो आपके पिता भी, पिताजी जो थे वो भी तो भाई ब्राह्मण के, आपके बाबा जी पिताजी भी ब्राह्मण के होंगे, और पिताजी के बेटे आप हैं, तो आप या बेटी हैं, बेटे हैं, जो भी हैं, तो आप भी तो ब्राह्मण ही हैं ना। तो ये क्या होता है, जन्मजात होता है, इसको बदल नहीं, बदला नहीं जा सकता है आजीवन भर। हालांकि कुछ लोग तो भाई जात परिवर्तन, धर्म परिवर्तन कर लेते हैं, लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये आजीवन होती हैं, जीवन भर के लिए होती हैं, इनको बदला नहीं जा सकता है। ठीक है, ये आपको जन्मजात से एक समूह और एक, ठीक है, एक पार्टिकुलर किसी भी स्तरीकरण में ये आपका जन्म होता है, उसी से आपको सदस्यता मिल जाती है कि हाँ भैया ये इंसान इस जाति का है और दिन प्रतिदिन मतलब कि डे बाय डे जैसे जैसे कि आपकी जनरेशन बढ़ेगी उसी तरह बाबा जी तो भाई ब्राह्मण के थे तो आप भी होंगे, इसी तरह आपके बच्चे होंगे तो वो भी ब्राह्मण होंगे। तो ये तरीका होता है बंद स्तरीकरण में। और बंद स्तरीकरण का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, ठीक है, जाति। ठीक है, जाति से आप आसानी से समझ सकते हैं, भारतीय जाति व्यवस्था बंद स्तरीकरण का बहुत बड़ा और सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। ठीक है, तो इस प्रकार आप कुछ परिभाषा लिखेंगे बंद स्तरीकरण का मतलब, ठीक है, मतलब कि भाई जाति हो गई तो बंद हो गई, आप उसे आप खोल नहीं कर सकते, आप किसी जाति में अन्य जा नहीं सकते। ठीक है, ये हो गया। ओके, उसके बाद इस तरह उत्तर लिखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। उसके बाद खुला स्तरीकरण, खुला स्तरीकरण और बंद स्तरीकरण, ये दोनों बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुके हैं और ये एग्जाम में फंसेगा फंसेगा पक्का। अब खुले स्तरीकरण वाले समाजों में विभिन्न स्तर समूह की सदस्यता का आधार जन्म या आनुवंशिकता न होकर व्यक्ति के गुण, योग्यता एवं उपलब्धियां होती हैं। चूंकि खुले स्तरीकरण की सदस्यता जन्मजात नहीं होती है, इसलिए किसी भी स्तर की सदस्यता जीवन पर्यंत नहीं रहती है। ठीक है, व्यक्ति अपनी योग्यता, गुण एवं क्षमता के आधार पर एक स्तर समूह की सदस्यता छोड़कर दूसरे स्तर समूह की सदस्यता ग्रहण कर सकता है, इस कारण इसे खुला स्तरीकरण कहा गया है। ठीक है, वर्ग व्यवस्था खुला स्तरीकरण का सर्वश्रेष्ठतम या फिर सबसे उच्चतम उदाहरण है। ठीक है, खुला स्तरीकरण अधिकतर यूरोपीय समाज व्यवस्था में देखने को मिलता है। खुले स्तरीकरण वाले समाजों में अपेक्षाकृत अधिक सामाजिक गतिशीलता पाई जाती है। ठीक है, सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि खुला स्तरीकरण जो होता है ये जन्मजात या फिर आनुवांशिकता नहीं होता है। ठीक है, इसमें जो व्यक्ति होता है या फिर जो इंसान होता है उसके क्वालिटी और उसके गुण और उसकी अचीवमेंट उपलब्धियां बोलती हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि आप गरीब घर के हैं, ठीक है, तो आप गरीब घर के हैं तो क्या आप पढ़ाई नहीं कर सकते? बिल्कुल नहीं कर सकते, कर सकते हैं। ठीक है, आप मान लीजिए कि मान लीजिए कि आप एक गरीब घर में पैदा हुए तो क्या आप हवाई जहाज़ में नहीं बैठ सकते? ठीक है, अगर आपके पास वो योग्यता हो गई, वो क्वालिटी हो गई, अगर आपने कुछ अचीवमेंट किया है तो आप बेशक उसमें जा सकते हैं भाई, अपने हिसाब से अपनी पढ़ाई कर सकते हैं और आप अपने हिसाब से कहीं पर जा सकते आ सकते हैं। ठीक है, लेकिन उसके लिए क्या होनी चाहिए आपके पास? क्वालिटी होनी चाहिए, योग्यता होनी चाहिए, टैलेंट होना चाहिए। अगर आप गरीब हैं तो आप उस गरीबी को हटा के दिन प्रतिदिन मेहनत करके कुछ क्वालिटी लाइए अपने अंदर, कुछ पढ़ाई करके योग्यताएं लाइए, कुछ अचीव करिए, ठीक है, जिससे लोगों को दिखे कि हाँ भैया जाति कोई मैटर नहीं करती है, ना फिर गरीबी मैटर कर सकती है, मैटर करती है, ना फिर दरिद्रता में मैटर कर सकती है, यानी कि कुछ कोई भी इसमें मैटर नहीं कर सकता। ये आपके डिपेंड करता है आपकी क्वालिटी कैसी, गुण कैसी है और आपके अचीवमेंट क्या है, इस पे डिपेंड करता है, ठीक है। ये होता है खुली स्तरीकरण, ठीक है। तो खुली स्तरीकरण का मतलब होता है जब आप उस काबिल हो जाएंगे, जब आपकी क्वालिटी आ जाएंगे, योग्यता आएंगे, तो आप दिन प्रतिदिन बदल सकते हैं किसी भी चीज़ को, ठीक है। ठीक है, आपका जब जो रहन सहन है, आपका जो रीति रिवाज है, मान लीजिए कि आप गरीब थे तो दिन प्रतिदिन आपने मेहनत की, योग्यता ग्रहण की और आप अच्छा खासा कमाने लगे, तो आपके पास लग्जीरियस लाइफ हो गई, चार कार हो गई, दो बाइक हो गई, अच्छे का खासा मकान हो गया, तो आप गरीब घर से ऊंचे घर पे चले गए, तो ये क्या हो गया, ये खुली स्तरीकरण का उदाहरण है, ठीक है। तो इस प्रकार इसके बारे में लिखेंगे, बना बना के लिखिए, कोई दिक्कत नहीं, पूरे नंबर एग्जाम जो कॉपी चेक करता हो देता है, ठीक है। मुझे मालूम है अगर इस प्रकार लिखेंगे तो पूरे नंबर मिलेंगे, ओके। बाकी मैंने तो अपना परिभाषा दे दी, अगर आपको कुछ और लगता तो आप अपने अनुसार तैयार कर लीजिएगा, ओके। अगला है कि शिक्षा अधोमुखी गतिशीलता पर टिप्पणी लिखिए। ये क्वेश्चन बहुत कम आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भैया प्रकृतिवादी शिक्षा में अनुशासन, ठीक है, तो ये भी बहुत कम आता है, तो आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। स्वामी विवेकानंद के अनुसार शिक्षक, तो स्वामी विवेकानंद से जुड़ा एक क्वेश्चन पक्का फंसेगा फंसेगा, ध्यान रखेंगे। तो स्वामी विवेकानंद के अनुसार शिक्षक कैसा होना चाहिए, तो स्वामी विवेकानंद प्राचीन गुरु शिष्य संबंध के समर्थक थे, ठीक है। वे अध्यापक, जो अध्यापक होता है, जो टीचर होता है, ठीक है, उसके गुणों की खान बनने को कहते हैं, मतलब कि वे अध्यापक को, को गुणों की खान बनने के लिए बोलते हैं, मतलब उनके अंदर क्वालिटी क्वालिटी होनी चाहिए कोई अध्यापक, कोई टीचर के अंतर्गत, ठीक है, अंदर उसे ज्ञान की खान भी मानते थे। उसे ऐसे बालक तैयार करने चाहिए जो लौकिक और परलौकिक, ठीक है, परलौकिक दोनों जीवन सुख में व्यतीत कर सकें। मतलब कि स्वामी विवेकानंद के अनुसार टीचर या अध्यापक ऐसा होना चाहिए जो कोई भी स्टूडेंट है, कोई भी छात्र है, उसको एक परफेक्ट इंसान बना सके, एक ऐसा बालक तैयार कर सके जिससे वो उसके पास समस्या आ गई तो उसका सामना कैसे करे, या फिर उसके पास समस्या नहीं आई वो और भी ऊंचे उठना चाह रहा है तो अपना जीवन है वो कुल मिला के सुखमय कैसे व्यतीत कर सकता है, एक अच्छी लाइफ, एक समाज के लिए, देश के प्रेम के हित में कदम उठाए और अपना जीवन भी अच्छे से व्यतीत करे सुखमय, उस तरीके का टीचर या फिर उस तरीके का शिक्षक चाहते हैं स्वामी विवेकानंद जी, ठीक है। उनके अनुसार शिक्षक को बल, सॉरी हाँ, उनके अनुसार मतलब स्वामी विवेकानंद के अनुसार शिक्षक को बाल मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए, यानी कि बाल मनोविज्ञान, यानी कि बच्चों जो छोटे होते हैं, ठीक है, उनके अंदर जो है एक ऐसी क्वालिटी बिल्ट कर देना या फिर उनके अंदर ऐसी क्वालिटी पैदा कर देना जिससे वो अपने सेल्फ डिपेंडेंट बन जाए, ठीक है, और कुछ आगे देश के लिए अपने लिए कर दिखाएं।
ओके, उसके बाद है कि जब उसे बाल मनोविज्ञान का ज्ञान होगा तब वही बालक को उनकी क्षमताओं के अनुसार विकसित कर सकेगा। शिक्षक यानी कि टीचर को चाहिए कि वो अपने व्यक्तित्व से बालकों को प्रभावित करके उन्हें सही मार्ग में लावे। मान लीजिए कोई छात्र सही मार्ग में नहीं चल रहा है या फिर पढ़ाई नहीं कर रहा है या फिर गलत राह पे जा रहा है, तो उसको सही राह पे और एक कोई लक्ष्य दे दे कि हाँ आपको ये लक्ष्य प्राप्त करना है, ये आपको ऐसे प्रोसेस है, ये करिए ताकि आपका जो जीवन है वो अच्छे से व्यतीत हो सके। तो इस प्रकार का स्वामी विवेकानंद जी एक टीचर चाहते हैं। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। सामाजिक अस्त्रीकरण संस्तरण से आप क्या समझते हैं? कभी कदार आता तो आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। आदर्शवाद के अनुसार शिक्षण विधि, ये महत्वपूर्ण है, ये कई बार आ चुका है, इस पर भी फोकस करेंगे। तो आदर्शवाद के अनुसार शिक्षण की विधि कुछ प्रकार में डिवाइड की गई हैं, जैसे कि नंबर एक पे अंतर्दृष्टि की विधि, ये है आदर्शवाद की शिक्षण विधि। दूसरी है वाद विवाद विधि, नंबर तीन है स्वक्रिया विधि, नंबर चार है व्याख्यान विधि, नंबर पाँच है निगमन तथा संश्लेषणात्मक विधि और छठवीं है पाठ्य पुस्तक विधि। तो ये कुछ हैं आदर्शवाद के शिक्षण विधि जिनको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। और अगला प्रश्न है भैया कि स्वामी विवेकानंद के अनुसार अनुशासन के बारे में बताइए। तो देखिए ये क्वेश्चन आएगा या फिर ऊपर वाला जो मैंने बताया कि शिक्षक कैसा होना चाहिए स्वामी विवेकानंद के अनुसार, वो क्वेश्चन या फिर ये क्वेश्चन, इनमें से दोनों में से क्वेश्चन फंसेगा। कुल मिला के स्वामी विवेकानंद से जुड़ा क्वेश्चन आएगा ही आएगा, पक्का तय है, ठीक है। तो स्वामी विवेकानंद जी कठोर अनुशासन के समर्थक थे। उनके अनुसार अनुशासन विद्यालय की आवश्यकता है। विद्यालय में अध्यापक और छात्र दोनों को ही अनुशासन में रहना चाहिए। स्वामी जी ने वास्तविक अनुशासन चाहते थे, वे बाह्य अनुशासन में विश्वास नहीं करते थे, वे आत्मनियंत्रण पर अधिक बल देते थे। उनके अनुसार यदि छात्र और अध्यापक दोनों संयम में रहने लगे तो अनुशासन की कोई समस्या विद्यालय में उत्पन्न नहीं हो सकती। मतलब कि छात्र भी शासन में रहे, मतलब छात्र भी एक अच्छा राह पे चले और प्लस जो टीचर है उसको सही अच्छे राह पर लेकर चले, ठीक है। तो दोनों लोग अनुशासन में रहेंगे तो कभी भी विद्यालय में या फिर कभी छात्र या फिर टीचर को समस्या आएगी नहीं, ये कह रहे हैं स्वामी विवेकानंद जी। तो इस प्रकार लिखेंगे। अगला भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि बेसिक शिक्षा जो कि अनिवार्य शिक्षा है हमारे भारत देश की, तो बेसिक शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? तो जो शुरुआती शिक्षा होती है, जो बेसिक शिक्षा होती है, उसकी कुछ विशेषताएं ध्यान से देंगे। पहला है कि क्रिया प्रधान शिक्षा, दूसरा है बालक प्रधान शिक्षा, यानी कि बालक को सब फर्स्ट, ठीक है, शिक्षा देनी चाहिए। गृह विद्यालय व समाज में सामंजस्य, आर्थिक व सामाजिक आधार, मनोवैज्ञानिक आधार, शारीरिक श्रम का सम्मान, साम, ठीक है, समवायी, ठीक है, समवायी शिक्षण विधि और शारीरिक श्रम का सम्मान। और फिर आठ नंबर है कि ज्ञान की अखंडता तथा शिल्प द्वारा शिक्षा। तो ये कुछ हैं बेसिक शिक्षा के प्रमुख विशेषता, जिनको आपको चार तैयार कर लेना, बस चार से छः, ठीक है, नौ मत तैयार करिए, चार से छः तैयार कर लीजिएगा, बस पूरे नंबर मिल जाएंगे आपको।
अगला भी क्वेश्चन काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है कि भैया बुनियादी शिक्षा का पाठ्यक्रम, तो बुनियादी शिक्षा का जो पाठ्यक्रम है उसके लिए कुछ आधारभूत शिल्प यहाँ पर बताए गए हैं, जिनमें से कृषि है, कताई बुनाई है, ठीक है, लकड़ी का काम है, चमड़े का काम है, मिट्टी का काम है, बर्तन का बनाना है, पुस्तक कला है कि कागज़ और कार्डबोर्ड का काम है, मछली पालना है, फल एवं सब्जी की बागवानी करना है, इसी तरह के विभिन्न कार्य हैं इसमें, ठीक है। तो बुनियादी शिक्षा के पाठ्यक्रम कुछ इस प्रकार है, जिनको ध्यान में रखना है। गांधी जी की शिल्पकला, तो गांधी जी से भी जुड़ा क्वेश्चन आएगा आपके BA 3rd semester के education का जो पेपर उसमें, तो वो चाहे शिल्प कला से जुड़ा क्वेश्चन आ जाए या फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गांधी जी के अनुसार पाठ्यक्रम के बारे में, चाहे ये क्वेश्चन आ जाएगा, दोनों में से क्वेश्चन फंसेगा, 100% श्योर है, तो तैयार कर लीजिएगा दोनों, एक प्रश्न पक्का हो जाएगा, ठीक है। आदर्शवादी शिक्षा के कुछ उद्देश्य होते हैं, उनको आपको तैयार करना है, प्लस प्रकृतिवादी शिक्षा के उद्देश्य, ठीक है। आप इसमें जो परिभाषा दी गई इसके हिसाब से भी तैयार कर सकते हैं। अगर ये नहीं समझ में आ रही तो ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, इनको नोट कर लीजिए, इंटरनेट पर सर्च कर लीजिएगा, आपको वहाँ पर उत्तर मिल जाएगा। कुल मिला के क्वेश्चन कई बार आ चुका है, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, तो ज़रूर ध्यान देंगे इस पर, ओके। उसके बाद जीवन एकमात्र सत्य है, वो सत्य मृत्यु है, ठीक है। मतलब जीवन में एक चीज़ बहुत ही सत्य है, वो है मृत्यु, ठीक है। और मृत्यु आप सभी को मालूम है कि वो पूरी तरह, ठीक है, सत्य है। और गीता सार में श्री कृष्ण भगवान ने कहा है कि हर इंसान के द्वारा जन्म मरण के चक्र को जान लेना बेहद आवश्यक है। मतलब कि उसके बारे में, जन्म मरण के बारे में जान लेना बहुत, मतलब कि जानकारी होनी चाहिए, ठीक है, बेहद आवश्यक है, क्योंकि मनुष्य के जीवन का मात्र एक ही सत्य है और वो है मृत्यु। क्योंकि जिस इंसान ने इस दुनिया में जन्म लिया है उसे एक दिन इस सं-, इस संसार को, इस दुनिया को, इस परिवार को, इस समाज को, इस शहर को, इस देश को एक ना एक दिन छोड़कर जाना ही है। और यही इस दुनिया का अटल सत्य है। मतलब यही सृष्टि में रचना रची गई है और यही पूरी तरह सत्यता का प्रमाण है। लेकिन इस बात से भी नहीं नकारा जा सकता कि हर इंसान अपनी मौत से भयभीत रहता है। मतलब कि ये भी नहीं कि भैया कि भयभीत रहे, हमेशा टेंशन में रहे कि भैया हमारी तो मृत्यु हो जाएगी, हम तो मर जाएँगे, हम तो ये हो जाएँगे, ठीक है, ये हो जाएँगे, ऐसे हो जाएँगे, तो ये भयभीत वाली भी बात नहीं, लेकिन ये सत्य जरूर है कि हाँ भाई ये कथन है एक, ठीक है, उसी की यहाँ पर प्रामाणिकता या फिर सत्यता आप लोगों के समक्ष व्यक्त की जा रही है, ठीक है। बाकी हर इंसान को आया है तो हो जाएगा, ये आप सभी को मालूम है। लेकिन इस बात को लेकर वो भयभीत और टेंशन नहीं लेना चाहिए कि भाई हम तो चले जाएँगे, क्या होगा, कैसे होगा, तो इस बात की टेंशन नहीं लेनी चाहिए और कोई लेता भी नहीं है, ठीक है। टेंशन लेने लगे तो शायद आधी पृथ्वी तो ऐसे ही खाली हो जाएगी <laughs> ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि भाई सब, सब सबके हार्ट अटैक आएगा, क्योंकि भाई जो सब लोग इसी का टेंशन लेकर बैठेंगे तो उनको समस्या आएगी। हालांकि थोड़ी ओवर हो गया, कोई बात नहीं, जो भी सत्यता थी मैंने आप लोगों के समक्ष व्यक्त की है। और आदर्शवाद क्या है, ये आपके अतिरिक्त उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलता है। तो आदर्शवाद एक दार्शनिक विचारधारा, इस बात को ध्यान रखेंगे। बाकी उत्तर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है, महत्वपूर्ण है, तैयार कर लीजिएगा। प्रकृतिवाद, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है, तो इसके बारे में भी आपको ध्यान दे लेना। प्रकृतिवाद दर्शन की एक विचारधारा है, ये भी ध्यान रखेंगे, मेन पॉइंट है, ठीक है।
उसके बाद शिक्षा और दर्शन में संबंध मोस्ट इंपॉर्टेंट इसके बारे में आपको जरूर तैयार करके जाना, हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा क्वेश्चन। ओके, वेदांत दर्शन की परिभाषा ये कभी कदार आता है, ठीक है, तो आप चाहे तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। श्रीमद् भगवद गीता पर टिप्पणी, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला क्वेश्चन, मतलब कई बार आ चुका है, ठीक है। तो श्रीमद् भगवद गीता एक ऐसा धर्म ग्रंथ है जो मनुष्य को कर्मयोगी बनने के लिए प्रेरित करता है, मतलब कि कर्म करिए, ठीक है, किसी के लिए हित करिए, किसी का सहयोग करिए, कर्म करिए, जिससे आपको एक सुखमय और एक अच्छी जीवन आपका व्यतीत हो सके और आप मरने के बाद स्वर्गलोक आपको मिले, ठीक है। तो कर्मयोगी बनने के लिए प्रेरित करता है। अगर आप श्रीमद् भागवत कथा, मैंने तो नहीं पढ़ा भैया, लेकिन क्यों बोलूँ मैं कि पढ़ा है, लेकिन श्रीमद् भगवद गीता मैंने भी सुना है और आप लोग भी सुने होंगे और जानते भी होंगे। इसमें लिखा भी है कि जो श्रीमद् भगवद गीता है एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें मनुष्य को कर्मयोगी यानी कि कर्म के योगी एक अच्छा कर्म करे उसके लिए प्रेरित करता है। इतिहास के महानतम लोग, चाहे वैज्ञानिक, इतिहासकार, कृषि मुनि, दार्शनिक या कोई भी रहे हों, उन्होंने गीता को सफलता का रहस्य बताया है, ठीक है। सही मायने में मनुष्य के जीवन की जो सच्चाई है उसकी झलक आपको योगी राज श्री कृष्ण के उपदेशों में देखने को मिलती है। यदि आप भी जीवन में सफल इंसान बनना चाहते हैं तो श्रीमद् भगवद गीता का अध्ययन पूरे मन के साथ अवश्य करें। गीता पे फीक कर ज्ञान को अपने जीवन में उतारें, ठीक है। और ये बहुत ही बढ़िया बात कही गई। अब हम भी सोचेंगे, हम हम सोच रहे हैं कि श्रीमद् भगवत एक ली जाए ग्रंथ जो पुस्तक है, ठीक है, और उसके बारे में पढ़ा जाए। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, स्टैंड मतलब कि इंटरेस्टेड हैं, रुचि है आपकी, तो बेशक इसको आप लोग खरीद लीजिए, नहीं है तो इसके बारे में पढ़िए, आपका जीवन में कुछ परिवर्तन जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। हम भी लेने ही वाले हैं, जल्दी कोशिश कर रहे हैं कि ले लेंगे, ठीक है, तो उसमें हम भी पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के, और नेक्स्ट क्वेश्चन के शिक्षा दर्शन क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका, शिक्षा दर्शन जुड़ा, हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आएगा ही आएगा, ओके। तो इसी तरह इस pdf में वही सारे क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किया है जो आपके एग्जाम के नज़रिए से महत्वपूर्ण और एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी pdf आपको हम टेली व्हाट्सअप दोनों पे डाल देंगे, तो वहाँ से आप हमें मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें इस सब्जेक्ट का आ, जो है वो pdf दे दीजिएगा, तो हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। विद्यालय से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, और कई सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, धारा जो एक्ट होते हैं उनसे जुड़ा क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। और जो जो यहाँ पर क्वेश्चन दिए गए इनके भी उत्तर यहाँ पर उत्तर भी प्रस्तुत हैं, ताकि आपको टेंशन मतलब कि इधर उधर भागना ना पड़े। सतत विकास से भी जुड़ा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो ये सब आपको Telegram व्हाट्सएप पे pdf मिलेगी, तो उसमें से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, जय हिंद।